तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आपके पेपर में ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले या नहीं मिले। अभी मैं आपको सारे ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन कराऊंगा जितने भी आपके NTPC Exam फेज 2 में 16 तारीख से लेकर 23 तारीख के बीच में शिफ्ट 1 शिफ्ट 2 में जितने भी आपके ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारा क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। और ये सेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, खासकर जिनके एग्जाम इसी फेज में होने वाले हैं, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आपको डायरेक्ट डायरेक्ट आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। हालांकि ये वीडियो फेज 3 वालों जिनका जिनका, जिनका एग्जाम फेज थर्ड में हो चाहे फेज फोर्थ में हो, आप सभी लोगों के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपके फेज 2 वालों के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आपको डायरेक्ट डायरेक्ट आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो आप लोग एग्जाम देने से पहले एक बार जरूर से ये वीडियो को देख लेना। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, हो सकता है ये सेशन थोड़ा बड़ा बने क्योंकि यहाँ पर मैं सारे क्वेश्चन को कवर कर रहा हूँ और जिस भी तरीके से जो भी फैक्ट होगा वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से वीडियो को, मैं रिकॉर्डेड रहेगा ये मेरा वीडियो, आप लोग अपने हिसाब से वीडियो को 2x के स्पीड में भी जल्दी सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, जिससे आपका समय कम लगे। क्योंकि एक बार जब आप क्वेश्चन का फॉर्मेट देख लोगे, चीजें समझ लोगे, तो फिर एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन बनेगा ना तो उस वक्त आपका समय ज्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इसको ट्राई कर सकते हो। ऑप्शन से बहुत जल्दी बना सकते थे क्योंकि आपको पता है कॉसेक है और कॉट है, तो यहाँ पर थीटा का वैल्यू 45 डिग्री रखते तो ये चीज आपका जल्दी और सॉल्व हो जाता। अब नहीं है तो अब सॉल्व तो करना पड़ेगा ना। तो देखो ये क्वेश्चन का आपसे क्या पूछा था, X square minus Y square पूछा था। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे साथ प्रीवियस पेपर सॉल्व करते हो होंगे तो आपको याद होगा कि X square minus Y square equal to ये आपका फॉर्मेट क्या का बन गया, A square minus B square, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस फॉर्मेट में आपसे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे गए थे आरआरबी जेई में। और इसका एक और फॉर्मेट होता है, यहाँ पर कॉसेक और कॉट में दिया है तो हो सकता है आपसे टेन और सेक में भी पूछ सकता है क्वेश्चन। इस तरीके से दे देगा आपको कि A tan theta plus B sec theta. उसी तरीके से आपको y इक्वल टू दे देगा आपका B tan theta plus A sec theta, और आपसे पूछ लेगा X square plus Y square क्या होगा, तो आपका आंसर वहां पर भी क्या होगा, A square minus B square होगा। समझ गए। अब देखो मैं एक चीज और बता दूं, यहां पर आपको क्या रखा हुआ है, मैंने क्या बताया कि X square minus Y square का क्या हो जाएगा, A square minus B square के बराबर होगा। कैसे होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। यहां पर हो सकता है कि क्वेश्चन में अगर आपको थोड़ा और मॉडरेट करे तो यहां पर ए और बी के जगह पर आपको न्यूमेरिकल वैल्यू भी दे सकता है आपका। जैसे कि आपको यहां पर अगर वैल्यू मैं रख दूं, यहां पर अगर 3 दे दूं, बी के जगह में अगर मैं 2 दे दूं, यहां पर आपका ए का जगह में मैं 3 दे दूं और ये आपका बी के जगह पे 2 दे दूं, तो अब आपका क्या हो जाएगा, समझे, 3 का स्क्वायर माइनस 2 का स्क्वायर। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपको घुमा के दे सकता है, समझ गए। अब इसको बनाएंगे कैसे, तो बस बेसिक से बना सकते हैं क्योंकि मेरे पास कुछ है ही नहीं। X square minus Y square पूछा तो दोनों का स्क्वायर करके दोनों का स्क्वायर करके माइनस कर देंगे। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर करके दिखा दे रहा हूँ जल्दी से।
और आप लोग वीडियो को टू एक्स की स्पीड में देख सकते हो, मैं आप, क्योंकि मैं आपको हर एक चीज़ अच्छे तरीके से बताऊंगा ताकि किसी को वैसा ना लगे कि मैंने कुछ स्किप कर दिया आप लोगों के सामने, ठीक है। ए स्क्वायर, ठीक है, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ x square minus y square, और आप लोग भी कर सकते हो अपने कॉपी में, ताकि मेरा मेरा करने से केवल काम नहीं चलने वाला, आपको भी अगर पेन चलेगा तभी आप चीजें समझ पाओगे और बेहतर तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, x square x square minus y square, यानी a square cosec square theta plus b square cot square theta plus two a cosec theta into b cot theta. Minus में डायरेक्ट कर रहा हूं, फिर से यहां पर आपका क्या हो जाएगा, b square cosec theta cosec square theta और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा a square cot square theta और फिर आपका माइनस यहां पर भी हो जाएगा two b cosec theta a cot theta. बोलो क्लियर है? अब आप देखोगे तो ये ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है, एक प्लस और माइनस में कट जाएगा बस। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ए स्क्वायर है, यहाँ पर भी ए स्क्वायर दिख रहा होगा, तो ए स्क्वायर जब आप कॉमन ले लोगे तो बचेगा क्या आपके पास, cosec square theta minus cot square theta, जो कि वैल्यू क्या होता है वन के बराबर होता है। उसी तरीके से अगर बी स्क्वायर कॉमन लोगे तो यहां पर क्या बचेगा, cot square theta minus cosec square theta हो रहा है, ठीक है। ध्यान से देखो कॉट स्क्वायर थीटा और माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा होगा, मगर आपको पता है cosec square theta minus cot square theta one के बराबर होता है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, माइनस कॉमन ले ले रहा हूँ साथ में, यानी माइनस बी स्क्वायर जब आप कॉमन लोगे तो अंदर क्या बच जाएगा अब आपका, अंदर क्या बच जाएगा, ध्यान से देखो अंदर बचेगा क्या आपका, ये माइनस में आपका ये माइनस वाला आपका चीज यहाँ हो जाएगा, यानी ये चीज इस तरीके से हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका कॉसेक हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब आप जान गए cosec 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 square theta minus cot square theta क्या होता है, वन के बराबर, यानी ये भी वन, यानी बचा क्या आपके पास overall a square minus b square बचा कि नहीं बचा। तो इतना क्यों करोगे, ये फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए डायरेक्ट से, इतना एग्जाम में टाइम ही नहीं रहता कि हम लोग इतना कुछ करें, ठीक है। बात बाकी आपको प्रैक्टिस रहेगी तो आप सब कुछ कर लोगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। यहां पर आपसे थीटा का वैल्यू पूछा गया था, ये क्वेश्चन आपका 21 तारीख के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। कैसे बना सकते हो, ऑप्शन तो मेरे पास है नहीं, ऑप्शन होता तो हम लोग क्या करते हैं एलएचएस पे डायरेक्ट पुट करके देखते हैं कि किसके बराबर आरएचएस के बराबर हो रहा है या नहीं हो रहा। तो नहीं है तो फिर मैं बना के दिखाता हूं। तो कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट दिख रहा है सी एन डी लगा सकते हैं, कॉम्पिडेंडो और डिविडेंडो अप्लाई आप कर सकते हो रूल को। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट अप्लाई कर दे रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, sine theta plus cos theta plus sine theta minus cos theta. उसी तरीके से एक बार प्लस एक बार माइनस, यहाँ पर sine theta plus cos theta.
और माइनस क्या हो जाएगा sine theta minus minus plus cos theta. ध्यान दीजिएगा कॉस कॉस कट गया, यहां से आपका साइन साइन कट गया, ऊपर क्या बच गया टू साइन थीटा और नीचे टू कॉस थीटा, यानी ये भी कट गया, यानी घुमा फिरा के आपके पास क्या बचा टेन थीटा बचा। अब आपका आर एच एस में भी आपका सी एन डी लगाएंगे हम लोग, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फिर से उसी तरीके से root three plus one plus root three minus one, उसी तरीके से root three plus one minus root three minus minus plus, तो यहाँ से आपका क्या कटेगा ये ये कट जाएगा और ये और ये कट जाएगा, यानी ऊपर में क्या मतलब क्या बच रहा टू रूट थ्री और नीचे टू, तो टू से टू कैंसिल हो गया, यानी घुमा फिरा के आपके पास क्या बचा tan theta equal to root three के बराबर है। तो अब मुझे बताओ टेन थीटा का वैल्यू रूट थ्री कितने डिग्री पर देता है, तो आप बोलोगे, मैं इसको हटाता हूँ, ठीक है, क्या आया था मेरा टेन, आपका यहाँ पर आ गया था टेन थीटा और यहाँ पर आया था रूट थ्री, तो हमको पता है कि टेन थीटा का value root three tan sixty degree पर होता है, तो बस यानी थीटा का वैल्यू क्या आ गया सिक्सटी डिग्री। तो ये ऑप्शन होता है तो हम लोग डायरेक्ट चेक करके देख सकते थे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, ये तो एकदम इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो मैक्सिमम शिफ्टों में देखने को मिल रहा है। ये साइन पंद्रह डिग्री है, आपसे कॉस पंद्रह भी पूछ चुका है पेपर में, ठीक है, फर्स्ट फेज में या फिर किसी भी फेज, फेज में पूछ चुका है। टेन पंद्रह का डिग्री भी आपसे पूछ चुका है। अब तो लोग वैल्यू डायरेक्ट से याद भी कर लिया है, या तो मैं आपको इसके लिए सेपरेट वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बना रखा है आपके लिए। साइन पचहत्तर डिग्री का भी वैल्यू आपसे पूछ सकता है एग्जाम में और पूछा भी जा चुका है, या कॉस पचहत्तर डिग्री का भी वैल्यू पूछ सकता है, या फिर टेन पचहत्तर डिग्री का भी वैल्यू पूछ सकता है, या फिर आपका मैं कह सकता हूँ टेन एक सौ पाँच डिग्री का वैल्यू, उसी तरीके से साइन एक सौ पाँच डिग्री का वैल्यू और कॉस एक सौ पाँच डिग्री का वैल्यू। देखो ये सब ऐसे वैल्यूज है जिसको आपको बनाना पड़ता है। कैसे बनाना पड़ता है, यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन को आप या तो डायरेक्ट आपको फॉर्मूला याद हो जाएगा तो आपका समय बच जाएगा, अगर नहीं भी याद है तो आपको निकालने आना चाहिए। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मैं कैसे लिख सकता हूँ इसको, पंद्रह डिग्री यानी पैंतालीस डिग्री माइनस तीस डिग्री लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता हूँ। अब किन्हीं का दिमाग में आएगा कि भैया मैं तो साइन सिक्सटी माइनस पैंतालीस भी कर सकता हूँ, तो हाँ आप जरूर कर सकते हो, आप करो, दोनों में रिजल्ट आपको सेम ही मिलने वाला है। यानी घुमा फिरा के बात करें, अगर आपको कोई भी वैल्यू देता है ना तो आपको बनाना पड़ता है। जैसे कि अगर पचहत्तर डिग्री अगर आपको दिया जाएगा तो आप पैंतालीस प्लस तीस करोगे, अगर एक सौ पाँच दे रहा दिया जा रहा है तो साठ प्लस पैंतालीस करोगे। तो इसी तरीके से हम लोग वैल्यू को बनाते हैं और उसके बाद फॉर्मूला अगर आपको पता होता है तो आप उसको डायरेक्ट अप्लाई कर देते हो। तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर लिख भी देता हूँ ताकि आपको कहीं दोबारा से रिवीजन करने की कहीं जरूरत ना पड़े। तो साइन ए प्लस बी और sine A minus B formula क्या होता है देख लो, sine A into cos B और प्लस माइनस उसी तरीके से cos A into sine B.
अगर आपका फॉर्मूला में प्लस रहा तो यहां पर भी प्लस होगा, अगर माइनस रहा तो यहां पर भी माइनस होगा। क्लियर हो गया ये चीज। अब कॉस की अगर बात करेंगे तो कॉस ए प्लस मतलब कॉस, कॉस में अगर बात करेंगे तो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है देख लो, cos A into cos B, ठीक है, cos A into cos B. अब प्लस होना है तो हम लोग माइनस कर देते हैं, यहाँ पर प्लस का जगह माइनस करके और फिर उसी तरीके से sine A into sine B. अब उसी तरीके से आप माइनस का कर लोगे, माइनस के लिए क्या करेंगे, केवल हमको यहाँ पर प्लस लगाना पड़ जाएगा। क्लियर। अब ये हो गया साइन कॉस का, तो टेन का भी आपको याद होना चाहिए। टेन का क्या हो जाता है, टेन ए प्लस बी, ठीक है, tan A plus minus B यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक ठो हटा देता हूं, दूसरा आप खुद कर लेना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन ए प्लस है तो प्लस टेन बी और minus tan A into tan B. बोलो पता है आप सबको। और उसी तरीके से अगर माइनस का बोले तो अगर यहाँ पर माइनस रहेगा तो ऊपर में माइनस और नीचे में प्लस डिनोमिनेटर में। क्लियर होगा? उम्मीद करता हूं चीजें सभी लोगों को समझ आ रही होगी अच्छे तरीके से। बस चलिए, कॉट बोले तो इसी को अल्टी पल्टी कर देना, घुमा देना। तो अब मैं बात करूं साइन पंद्रह का वैल्यू होता कितना है, तो सभी लोग अब तो याद ही कर चुके हैं। अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाए तो साइन पंद्रह का वैल्यू क्या हो जाएगा मेरा, root three minus one by two root two. ये आप लोग याद कर लो या फिर आप बनाना जानते हो तो बना भी लेना। अब मैं आपको बता दूं साइन पंद्रह का डिग्री जो साइन पंद्रह का डिग्री का जो वैल्यू होता है वो सेम वैल्यू कॉस पचहत्तर डिग्री का वैल्यू के बराबर होता है। उसी तरीके से अगर हम लोग बात करेंगे कॉस पचहत्तर डिग्री या फिर साइन पंद्रह, मतलब कॉस पंद्रह डिग्री ना, कॉस पंद्रह डिग्री, तो कॉस पंद्रह डिग्री का वैल्यू क्या हो जाता है, केवल प्लस लग जाता है। जो कॉस पंद्रह डिग्री का वैल्यू होता है वही साइन पचहत्तर डिग्री का वैल्यू के बराबर होता है। क्लियर। उसी तरीके से अगर टेन पंद्रह डिग्री की वैल्यू की बात करें तो बताओ क्या होता है, तो आप बोलोगे रूट थ्री माइनस मतलब root three minus one by root three plus one. Clear. अब उसी तरीके से अगर यहाँ पर टेन पंद्रह डिग्री है तो मेरा टेन पचहत्तर डिग्री क्या हो जाएगा, तो ये इसका उल्टा हो जाएगा, यानी टेन पचहत्तर डिग्री हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन और root three minus one. Clear. उम्मीद करता हूं चीजें सभी लोगों को समझ आ चुकी है। अब इस तरीके से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाए तो जल्दी बस बना लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। इसको देखो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट क्या, ये तो मैक्सिमम शिफ्टों में ये भी क्वेश्चन देखने मिला इस तरीके के। टेन थीटा दे दिया जाता है और आपको इतना का वैल्यू फाइंड करना होता है। आप जानते होंगे टेन थीटा, टेन थीटा की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, sine theta by cos theta, और ये थ्री बाई फोर। अब आपको क्या करना, साइन थीटा का यानी क्या आ गया तीन रेशियो और कॉस थीटा का आ गया चार रेशियो। अब आपको पी बी एच निकालने का जरूरत नहीं है, साइन कॉस में ही दे रखा है ना केवल आपका सब कुछ, तो बस साइन का जगह पर साइन थीटा का जगह पे तीन रेशियो डाल दो और कॉस कॉस थीटा का जगह पर चार रेशियो डाल दो, आपका सॉल्व हो जाएगा। यानी तीन गुना तीन प्लस चार गुना चार, उसी तरीके से तीन गुना तीन माइनस चार गुना चार, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलो एक क्वेश्चन इसको देखो, बताओ इसका आंसर क्या होगा? करेक्ट, एकदम करेक्ट, जिनका भी आंसर वन आ रहा है उनका करेक्ट है, क्योंकि यहां पर देखो टेन एटी एट डिग्री प्रोडक्ट में है टेन टू डिग्री, फिर से सीरीज चल रहा है टेन थ्री डिग्री तो टेन एटी सेवन डिग्री, तो इसी तरीके से सीरीज बढ़ता बढ़ता आया, ठीक है, और आपका thirty tan thirty degree product tan sixty degree और यहाँ पर आपका टेन पैंतालीस डिग्री। अब आप मुझे बताओ, आपको क्या ये चीज नहीं पता है कि tan theta into cot theta क्या होता है, वन के बराबर होता है, क्योंकि आपको पता है कि tan theta into cot theta को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई टेन थीटा लिख सकते हैं। तो ये कट के क्या बच रहा है, वन ही तो बच रहा है ना। अब आप ध्यान से देखो, ये भी चीज आप जानते हो कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा, ये सब चीज आप जान रहे हो तो अच्छी बात है, नहीं जान रहे हो तो मैं एक बार रिमाइंड करा दूं ताकि आप लोगों को आगे मैं अब ये सब बार बार ना नहीं बताऊंगा, ठीक है। टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है। उसी तरीके से उसी तरीके से ये चीज उल्टा भी यहाँ पर यहाँ पर काम करता है। कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा मेरा, साइन थीटा के बराबर हो जाएगा, और यहाँ पर आपका कॉट कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा, टेन थीटा के बराबर हो जाएगा। और दो टू सीरीज बच गया, साइन कॉस का तो हो गया, टेन कॉट का हो गया, और आप उसी तरीके से सेक और कॉसेक का हो जाता है। क्लियर है ये सब चीज? चलो अब देखो इस क्वेश्चन में आप किसी को भी किसी में भी चेंज कर सकते थे, ये अट्ठासी वाला को चेंज कर लो या दो डिग्री वाले को चेंज कर लो, क्योंकि यहाँ पर क्या आने का है, यहाँ पर कॉट अट्ठासी डिग्री आएगा, यानी घुमा फिरा के अगर बात करें तो कॉट ये टेन एटी एट डिग्री और यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन एटी एट डिग्री, तो ये कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, मतलब घुमा फिरा के ये वन बच गया, वन हो गया, वन हो गया, यानी अल्टीमेटली सारा कुछ आपका कट छुट के क्या हो जाएगा, टेन पैंतालीस लास्ट में वन है, तो मतलब इसका आंसर सीधा सीधा वन ही आ जा रहा। क्लियर होगा? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन इसको ट्राई करो। ये इस तरीके का क्वेश्चन सेम डे में दो शिफ्टों में पूछा गया था, ठीक है, इसलिए मैंने साथ में रख दिया। अब इस क्वेश्चन की बात करो तो इस क्वेश्चन में ये जो पहला वाला क्वेश्चन है, यहां पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही हम लोग आंसर बता पाएंगे कि क्या होगा, क्योंकि आपको अभी मैंने बताया कि आप टेन को चाहो तो कॉट में बदल लो या फिर कॉट को चाहो तो टेन में बदल लो। समझ आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? जैसे कि अगर इसी क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहां पर मेरे पास ऑप्शन है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप बता सकते हो कि इसका आंसर क्या होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। जैसे कि अब आप समझ सकते हो कि देखो ये साइन 35 है और ये कॉस 55 है, तो 55 35 90 डिग्री यानी सही है। अब देखो अगर मैं साइन को बदल लूं, अगर साइन को बदल के अगर मैं कॉस 55 इस जगह पे कर दूं तो क्या बन जाएगा मेरा one minus cos square theta 55 degree. अब one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है, तो साइन 55 डिग्री आपको ऑप्शन में कहीं दिख रहा है क्या? यानी अगर हम लोग साइन को जब कॉस पे चेंज किए तो मेरा को आंसर में क्या आना चाहिए था, साइन स्क्वायर थीटा, मतलब साइन स्क्वायर 55 डिग्री। तो अब अगर आप ऑप्शन देखोगे तो आपको दिख रहा है क्या कहीं साइन दिख तो रहा है मगर 35 में दिख रहा है, यानी ये चीज आपको ऑप्शन में इस साइन को चेंज नहीं किया गया है, कॉस को चेंज किया गया है, इसलिए मैंने बोला यहाँ पर ऑप्शन का आपको जरूरत पड़ेगा। तो कॉस को जब आप चेंज करोगे तो साइन में तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, साइन 35 डिग्री, तो अब आप देख सकते हो one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, यानी कॉस स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर पैंतीस डिग्री। अब आप ऑप्शन में देखना चाहोगे तो दिख जाएगा आपको ऑप्शन नंबर वन में। क्लियर हो गया। तो उसी तरीके से यहाँ पर ऑप्शन नहीं है तो किसी को भी आप किसी में भी चेंज कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है one plus tan square theta क्या होता है, one plus tan, one plus tan square theta क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, ये सभी लोग जानते हैं। उसी तरीके से one plus cot square theta क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। तो इसलिए जो भी आपका आ सकता है यहाँ पर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो। अब ये दोनों क्वेश्चन भी आपका एक ही तरीका का है, आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर आपको इसको फाइंड करना है और यहाँ पर वाले क्वेश्चन में आपसे थीटा का वैल्यू पूछ रहा है, ट्राई करो। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन का तो आंसर जीरो हो गया, क्योंकि देखते साथ आपको पता चल रहा होगा, मगर कैसे जीरो हुआ ये चीज को अभी आप लोग समझ लो, ठीक है। यहाँ पर देखो ये क्या दे रखा है, साइन का एंगल दे रखा है और माइनस कॉस का एंगल दे रखा है। अगर यहाँ पर मैं थोड़ा सा ध्यान से देख रहा हूं कि दोनों का एंगल का जो सम है ना वो 90 डिग्री के बराबर है, देख सकते हो बिरालीस प्लस थीटा और 48 माइनस थीटा, यानी 90 डिग्री के बराबर है। तो इसका मतलब क्या हो गया, दोनों को कट जाना है। कैसे कट रहा है ये चीज आप समझ सकते हो, यानी मतलब क्या है ना कि आप साइन को या तो कॉस में बदल लो या तो फिर कॉस को साइन में बदल लो। अभी मैंने आपको बताया कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, तो आप बोलोगे कॉस थीटा होता है। तो किसी को भी किसी में भी चेंज कर लो ना, इसका पीछे का कॉन्सेप्ट तो यही निकल के आता है। जैसे कि अगर मैं इसको साइन, ये जो आपको साइन थीटा दे रखा है, इतना बड़ा एंगल दे रखा है, तो इस जगह पे क्या रहा होगा, मैं इस, इसको ऐसे लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता हूँ, कॉस 90 माइनस थीटा, यानी एंगल जो भी है मैं उसको एज इट इज रहने देता हूँ, यानी बिरालीस प्लस थीटा के बराबर। तभी तो ये निकल के क्या आया है आपका, साइन थीटा के बराबर आया, यानी ये साइन एंगल निकल के आया है। तो इसके जगह में मैं ये लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, तो आप बोलोगे हाँ लिख सकते हो। तो इसका मतलब आप देख सकते हो, जब मैं ये लिख सकता हूँ तो आप देखो 90 में से 42 जाएगा तो कितना बचेगा, 48 बचेगा, और माइनस प्लस माइनस थीटा, यानी बस यही चीज आपका आगे यहाँ पास है। तो ये दोनों कट गया, कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, ध्यान से देखो ना, तो कट गया। तो किसी को भी आप किसी में भी चेंज कर सकते थे, तो इतना कुछ करने का जरूरत नहीं है। डायरेक्ट हमको ध्यान देना होता है कि जो आपका एंगल है, इन दोनों एंगल का सम अगर 90 डिग्री हो गया तो मतलब ये कट जाएगा, सीधी बात, क्लियर। तो इसी तरीके से ये चीज को ध्यान दीजिएगा आप लोग। चलिए अब देखो यहाँ पर एक चीज मैं और बता देता हूं, ये था साइन और कॉस का, तो उसी तरीके से देख लेना जो अभी हम लोग किए थे, टेन और कॉट का भी मिले ना 90 डिग्री का दोनों का एंगल का सम, तो वो भी यानी कट जाएगा। या फिर उसी तरीके से सेक और कॉसेक भी मिले तो उसी तरीके से वो भी कट जाएगा। ये चीज को नोट करके रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब इस वाले क्वेश्चन में दे रखा है sine three theta equal to cos theta minus six degree, आपको थीटा का वैल्यू बताना था। अब यहाँ पर भी मैं आपको बता दूं, यहाँ पर भी देखो साइन थ्री थीटा और ये इतना दे रखा है। अगर मैं बेसिक से जाऊं तो यहाँ पर भी देखो ये थ्री थीटा को तो आप ऐसे ही रखो, चाहे किसी को भी किसी में भी चेंज कर सकते हो, या तो साइन को चेंज कर लो कॉस में, कॉस में, या कॉस को चेंज कर लो साइन में। तो यहाँ पर भी मैं वैसे ही चीज करने वाला हूँ, यानी साइन के जगह पे मैं नब्बे डिग्री माइनस जो भी एंगल है, यानी थीटा माइनस सिक्स लिख सकता हूँ।
तो आप बोलोगे हाँ sine 90 minus theta cos theta होता है, यानी ये होल्ड कर रहा है। अब आप देख सकते हो दोनों जगह साइन हो गया, तो बस इसके एंगल को इक्वेट कर दो। तो यार घुमा फिरा के सब कुछ वहीं निकल के आ जाता है। मैं आपको सिर्फ बता दे रहा हूँ ताकि आपके ये चीज़ कभी कंफ्यूज ना हो। थीटा वहां जाएगा तो क्या हो जाएगा, four theta, four theta equal to ninety six, तो थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। क्लियर? अब आपको मैं फिर से बता रहा हूं, यहां पर आपको ऐसे करने का जरूरत नहीं था। यहां पर भी, यहां पर भी आप देख लो, जब आपको बोल रखा है कि साइन का एंगल कॉस के एंगल के बराबर है, तो इसका मतलब ये इन दोनों का जो एंगल का सम होगा ना, वो मस्ट बी 90 डिग्री के बराबर होगा। सीधी बात, यहां पर भी नो बकवास, सीधी बात। तो यहां पर भी आप डायरेक्ट बना सकते थे, यानी three theta plus theta minus six equal to नब्बे डिग्री के बराबर, यानी क्या हो जाएगा, four theta equal to ninety six, तो थीटा का वैल्यू क्या आ गया, चौबीस आ गया। अब यहां से आप ये भी कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो, ये सब कुछ मैं रिलेट कर रहा हूं आपके सामने। यानी अब ये चीज मैं आपको यही बताना चाहता हूं, अगर tan theta equal to cot theta के बराबर है तो इसका मतलब इन दोनों का जो एंगल का सम होगा ना, वो नब्बे डिग्री के बराबर होगा। उसी तरीके से sec theta equal to cosec theta होगा तो इसका मतलब उन दोनों का एंगल का सम नब्बे डिग्री के बराबर होगा। समझ आ रहा? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, इसको ट्राई करो। यहां पर आपको साइन ए का एंगल दे रखा है और ए प्लस बी नब्बे डिग्री दे रखा है। आपसे पूछा टेन बी का वैल्यू बताओ। चलो बताओ जल्दी से। इस क्वेश्चन को भी आप जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। अगर मैं इसको अच्छा से देख पा रहा हूं तो ये देखो, आपको पता है ये ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट में चल जाएगा, मगर ट्रायंगल से आपको ट्रायंगल आप बना सकते हो बट जरूरी नहीं है, क्योंकि मुझे पता चल गया कि अगर ए प्लस बी नब्बे डिग्री है तो मतलब जो उसका एक और ट्रायंगल का जो एंगल होगा वो क्या होगा, नब्बे डिग्री के बराबर होगा। समझा, समझना मेरी बात को, यानी ये राइट एंगल ट्रायंगल बन चुका है आपका, तो उतना कुछ करने का जरूरत नहीं है। आप सिंपली अगर मैं आपको बताऊं तो देखो ए प्लस बी जब नब्बे डिग्री के बराबर है ना, आपसे टेन बी का वैल्यू पूछ रहा है ना, तो आप कुछ नहीं करो, यहाँ पर आप बस इतना देख लो कि मैं बी रखूंगा और ये नब्बे माइनस ए कर दे रहा हूं। कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? कर सकता हूं। अब मैं दोनों जगह टेन से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूं, यानी ये टेन बी आ गया और यहाँ पर क्या आ जाएगा, टेन नाइन्टी माइनस ए आ गया। अब अभी मैंने बताया टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, यानी घुमा, सॉरी ये कॉट थीटा क्यों लिख रहा हूँ, यहाँ पर क्या आ जाएगा tan B equal to cot theta, ध्यान दीजिएगा कॉट ए डिग्री। अब आपको समझ आया, यानी टेन बी कॉट ए के बराबर है, तो टे साइन ए का तो वैल्यू आपको दे रखा था ना, तो साइन ए का वैल्यू दे रखा था और आप जानते हो साइन क्या होता है, पी बाई एच, यानी ये क्या हो गया तीन और पांच, यानी ये आपका ट्रिपलेट बना रहा है, बी कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, और कॉट ए यानी क्या हो जाता है B by P, B by P मतलब क्या हो जाएगा चार बटा पांच, यानी टेन बी किसके बराबर होगा चार बटा पांच के बराबर। क्लियर? चलो नेक्स्ट इसको देखो, अभी मैंने आपको बताया थीटा का वैल्यू बताना है, तो अब देख लो टेन थीटा कॉट थीटा के बराबर है, तो इसका मतलब क्या होगा, दोनों का एंगल का सम 90 डिग्री होगा। होगा कि नहीं होगा मेरे भाई बताओ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, three theta plus six theta equal to नब्बे, यानी थ्री थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा चौरासी, तो थीटा का वैल्यू क्या हो गया अट्ठाईस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। यहाँ पर आपसे थीटा का वैल्यू पूछा है और ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग ट्राई करो एक बार। ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या दे रखा है, वन दे रखा है। जैसे वन दिखा मेरे को समझ आ गया कि यहाँ पर क्या हम कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पता है टेन पैंतालीस मैं लिख सकता हूँ इस जगह पर, और ये मैं एज इट इज छोड़ दूंगा टेन ट्वेंटी डिग्री। नीचे देख ध्यान से देखो ये क्या हो जाएगा, मैं ऐसे लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता हूँ। अब आपके दिमाग में समझ आ गया होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। अब ये देखो क्या बन गया, टेन पैंतालीस प्लस टेन ट्वेंटी और नीचे क्या हो गया वन माइनस टेन पैंतालीस इंटू टेन ट्वेंटी। ये क्या बन गया है, टेन ए प्लस बी का फॉर्म में आ चुका है कि नहीं आ चुका है। टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया, तो इसको मैंने क्या किया, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला में मैंने बना लिया, क्योंकि राइट हैंड साइड में क्या था, केवल टेन थीटा था और थीटा का वैल्यू पूछ रहा था मेरे से। तो इसका मतलब अभी क्या बन गया है, ये बन गया आपका फॉर्मूला टेन पैंतालीस प्लस ट्वेंटी डिग्री का, ये फॉर्मूला बन चुका है। और चूंकि यही क्या है, टेन थीटा के बराबर है, तो इसका मतलब थीटा का वैल्यू क्या आ गया, पैंसठ डिग्री आ गया। तो बात खत्म। बोलो क्लियर है? तो इसी तरीके से इसको भी बनाना था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। यहाँ पर आपसे पेपर में पूछा गया था ए माइनस बी का मान बताओ। तो अभी मैंने बताया कि साइन साइन का एंगल और कॉस का एंगल अगर जब बराबर होता है तो इसका मतलब इन दोनों का एंगल क्या होगा, इन दोनों का एंगल का सम मस्ट बी 90 डिग्री। तो बस ये आप इसको कर सकते हो, यानी इन दोनों का एंगल को मैं जोड़ देता हूं, तो ये 70 माइनस थ्री बी इक्वल टू किसके बराबर होगा, 90 के बराबर होगा। ये आपका कैसे हो जाएगा, यहाँ पर three A minus three B, सत्तर से बीस जाएगा तो क्या होगा पचास, पचास वहां जाकर क्या हो जाएगा, घट जाएगा पचास, तो ये बचेगा क्या चालीस। ए माइनस बी किसके बराबर हो जाएगा, चालीस बाई थ्री के बराबर हो जाएगा, क्योंकि थ्री कॉमन लेके मैं नीचे भेज दे रहा हूँ। आपसे पेपर में पूछा गया था ए माइनस बी का कितना वैल्यू होगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी बाई थ्री। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। अच्छा ये क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन में आपसे कुछ भी पूछ सकता है घुमा के। देखो कितना अच्छे से घुमा के आपसे क्वेश्चन में पूछा है आपसे। यहाँ पर आपसे क्या बोला है, cos to the power four theta minus sine to the power four theta equal to two by three है, और आपसे वैल्यू इतना का पूछ रहा है। ध्यान से देखो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले तो मैं इसको अगर नेक्स्ट स्टेप में लिखना चाहूँ तो ये क्या हो जाएगा, इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ। लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ मुझे बताओ पहले आप लोग। इसको ऐसे लिख सकता हूँ। अब आप जानते हो ये क्या बन गया, A square minus B square का फॉर्म बन गया। तो एक वैल्यू पॉजिटिव में एक वैल्यू नेगेटिव में, यानी A A square A square minus B square का फॉर्म क्या होता है, A plus B A minus B. तो ए प्लस बी मतलब क्या हो जाएगा, cos square theta plus sine square theta, जिसका वैल्यू क्या होता है वन के बराबर।
यानी घुमा फिरा के आपको दिया था ये cos square theta minus sine square theta का ही वैल्यू आ गया क्या, दो बटा तीन आ गया। अब आप ध्यान दीजिएगा cos square theta minus sine square theta ये किसके बराबर होता है, कॉस टू थीटा के बराबर होता है। बोलो ये आपको पता है कि नहीं पता फॉर्मूला। अब ये ध्यान से देखो कॉस टू थीटा आ गया क्या, टू बाई थ्री के बराबर आ गया। अब आपसे पूछा भी क्या था, one minus two sine square theta का वैल्यू पूछ रहा है, तो ये भी क्या होता है, कॉस टू थीटा का ही तो फॉर्मूला होता है ना, यानी इसका आंसर क्या होगा, सीधा दो बटा तीन ही आंसर होगा। समझ आया मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? कॉस टू थीटा का ये मैं आपको पहले भी बताया हूँ ट्रिग्नोमेट्री वाले वीडियो में कि कॉस टू थीटा का तीन फॉर्मूला फॉर्मूला होते हैं। एक तो ये आप सभी लोग जान रहे होंगे cos square theta sine square theta, मतलब cos square theta minus sine square theta. दूसरा अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, one minus two sine square theta. अगर इसी को कॉस के टर्म में लिखूंगा तो क्या हो जाएगा, टू कॉस स्क्वायर थीटा और ये माइनस वन हो जाएगा। क्लियर? अब ये इसी कॉस टू थीटा का एक टेन में भी फॉर्मूला होता है। ये सब कुछ मैं बताया हूं रिसेंट वाले ट्रिग्नोमेट्री ट्रिग्नोमेट्री के वीडियो में, ठीक है। तो यहां पर कॉस टू थीटा का अगर मैं फॉर्मूला आपसे पूछता हूं कि टेन के टर्म में बताओ, तो आप क्या बोलते हो, ten one minus tan square, one minus tan square और वन प्लस टेन स्क्वायर। बोलो क्लियर है? तो आपसे क्वेश्चन में यहां पर ये चीज ना पूछ के यही चीज सेम क्वेश्चन में इस जगह पर ये भी तो रख सकता था ना, तो इसका भी आंसर क्या आता आपका, जितना भी घुमा दे आंसर क्या आता, टू बाई थ्री ही आता। क्लियर है? उम्मीद करता हूं चीजें सभी लोगों को समझ आ रही होगी कि क्वेश्चन में किस किस तरीके से पूछ सकता है आपसे पेपर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये दो ठो इसको भी ट्राई करो जल्दी से। यहां पर पेपर में आपको आर साइन थीटा दे रखा था और आर कॉस थीटा दे रखा था, आपसे सिंपली are का वैल्यू पूछ रहा था। अब देखो साइन थीटा कॉस थीटा देख के मेरे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ एक ही घंटी बजता है कि अगर मैं दोनों को स्क्वायर कर दूं और दोनों को जोड़ दूं तो मेरा sine square theta plus cos square theta का वैल्यू वन हो जाएगा कहीं ना कहीं। तो ये चीज आप क्या करोगे, मैं दोनों का स्क्वायर करके दोनों को जोड़ दे रहा हूं, तो ये क्या आ जाएगा आर स्क्वायर और ये sine square theta equal to क्या आ जाएगा फोर्टी नाइन बाई फोर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? उसी तरीके से इस वाले को अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो ये क्या हो जाएगा R square cos square theta equal to forty nine into three by four हो जाएगा। अब ये दोनों को मैं जोड़ दे रहा हूं, तो जोड़ने से मेरे को पता चल जाएगा, जब दो, दोनों को जोड़ोगे तो नीचे में क्या हो जाएगा आर स्क्वायर कॉमन में और sine square theta plus cos square theta जिसका वैल्यू वन होता है, और इन दोनों को भी जोड़ दो, यानी ये क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन प्लस नौ तीन सत्ताईस और चार दो बारह दो चौदह, यानी one forty seven by four. चार को आप एलसीएम में लोगे तो जोड़ दो दोनों को, यानी कितना आ गया मेरा ये वन नाइन्टी सिक्स आ गया। अब आपको पता आर स्क्वायर का value one ninety six by four आ गया और आपसे आर का वैल्यू पूछा था, तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा चौदह बटा दो हो जाएगा। बोलो, यानी आर का वैल्यू सात आ गया। क्लियर? चले नीचे वाले क्वेश्चन की बात करेंगे तो नीचे वाला क्वेश्चन आप देख सकते हो उसी फॉर्मेट में टेन का वैल्यू दे रखा है पंद्रह बटा सात, तो मतलब टेन का टेन का जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन बाई कॉस लिख सकते हैं। यही चीज हमको पंद्रह बटा सात के बराबर है। आपसे पूछा है sine A plus cos A का वैल्यू क्या होगा, तो दोनों को जोड़ दो यार, और क्या हो जाएगा, तो पंद्रह और सात कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, यानी करेक्ट आंसर बाईस। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, ये भी उसी फॉर्मेट में क्वेश्चन है। ये सब तो क्वेश्चन जरूर आपके पेपर में बनेंगे, तो इसमें तो किसी को भी कोई तकलीफ नहीं होगा। फिर से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये क्या है, टेन अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री हो जाएगा, क्योंकि थ्री को मैं नीचे ले आ रहा हूँ। अब आप जानते हो टेन अल्फा का जगह पे मैं sine alpha by cos alpha भी लिख सकता हूँ। ये क्या आ गया, फोर बाई थ्री के बराबर आ गया। अब आप जगह जगह पर बैठा दो, साइन का जगह पर फोर फोर रेशियो हो जाएगा और कॉस का जगह पर थ्री रेशियो हो जाएगा। बस सब जगह बैठा दो, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। तो मैं करके भी दिखा देता हूँ। तो चार गुना तीन माइनस टू इंटू थ्री, उसी तरीके से तीन गुना तीन गुना साइन मतलब तीन गुना चार और माइनस का प्लस और टू इंटू थ्री, ठीक है, टू इंटू थ्री सॉल्व कर लो, उसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। अब ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं कौन ट्राई करता है आपका और बनाता है। यहां पर क्या बोला गया था कि A cos theta minus B sine theta equal to C के बराबर है, तो आपको बताना था value A sine theta plus B cos theta का वैल्यू किसके बराबर होगा, बताओ। अब आप ध्यान से देखिए क्वेश्चन को और याद कीजिए कि जो मैंने पहला वाला जो क्वेश्चन लिया था ना, वो सेम इसी फॉर्मेट पर बेस क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे गए थे, ठीक है। अब आप ट्राई कर सकते हो चाहो तो, जो चीज मैंने बताया उस चीज को अगर आप समझ के अगर बनाओगे तो आसानी से बन जाएगा। यहां पर ध्यान से देखो ये क्या हो रहा है, इसका फॉर्मेट ही कुछ इस तरीका से होता है। ए का मल्टीप्लाई कॉस थीटा से हुआ है, यहाँ पर ए का मल्टीप्लाई साइन थीटा से हुआ है, बी का मल्टीप्लाई साइन थीटा से हुआ है, तो बी का मल्टीप्लाई कॉस थीटा से हुआ है। समझ आ रहा है? और आपसे इतना का वैल्यू पूछ रहा है, तो मैं इसको कैसे बना सकता हूँ? अगर आप मुझे बनाने बोलोगे तो मैं कैसे बनाऊंगा? ये वाला तो ठीक है, इतना का वैल्यू बताना है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इतना का वैल्यू को मैं कुछ मान लेता हूँ कि इतना का वैल्यू मेरा एक्स है, इतना का वैल्यू क्या है मेरा एक्स के बराबर है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे कि C square plus X square दोनों को जोड़ देंगे, यानी c का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर को हम लोग जोड़ देंगे, क्योंकि ये फॉर्मेट जो मैं भी मैंने आपको बताया ना, ये फॉर्मूला ही आपका है, इस पर बेस क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं पेपर में और चांसेस भी पूरी पूरी बनती है। तो करना आपको कुछ इसी तरीके से आपको करना होगा, ठीक है। ये साइन और कॉस के टर्म में है तो प्लस, वहां पर टेन सेक और कॉट कोसेक था तो माइनस, क्लियर। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों को जोड़ दे रहा हूँ स्क्वायर करके। तो स्क्वायर करके जोड़ोगे ना तो सारा कुछ ना वन ही बन जाना है, क्योंकि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। ये चीज मैं करके दिखा दे रहा हूँ।
तो सी स्क्वायर, तो सी स्क्वायर मतलब ये वाला का पूरा होल स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस कॉस, मतलब A into cos square theta plus B square sine square theta और minus two A cos theta into B sine theta plus फिर आपका x जो हम लोगों ने माना था उसका स्क्वायर करेंगे, यानी क्या हो जाएगा A A square sine square theta plus B square cos square theta और प्लस का प्लस रहेगा ना, प्लस रहेगा two into A into sine theta और बी कॉस थीटा। अब आप ध्यान से देखो यहाँ पर भी ये वाला ये वाला कट गया। अब यहाँ पर देखो ना A square, A square cos theta है, तो ए स्क्वायर जब कॉस थीटा यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर क्या दिख रहा है ए स्क्वायर साइन थीटा, तो ए स्क्वायर जब आप कॉमन लोगे तो अंदर में क्या बचेगा, वन बचेगा। उसी तरीके से बी स्क्वायर क्या है साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ पर आप देखोगे तो बी स्क्वायर क्या है कॉस स्क्वायर थीटा में, तो बी यहाँ पर भी आप कॉमन लोगे तो अंदर में क्या बच जाएगा, वन बच जाएगा। यानी घुमा फिरा के आपके पास बचा क्या, C square plus X square equal to किसके बराबर होगा, A square plus B square के बराबर होगा। ये चीज मैं करता नहीं, केवल आपको समझाने के लिए इतना कुछ मैं कर रहा हूं। तो अब समझिएगा क्या आया मेरा, C square plus X square का value A square plus B square के वैल्यू के बराबर आ गया, यानी C square plus X square equal to A square plus B square. ध्यान दीजिएगा ये हम लोगों को, इसको हम लोग एक्स माने थे, आपसे एक्स का ही वैल्यू पूछा है ना पेपर में, तो यानी एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा A square plus B square और ये माइनस सी स्क्वायर हो जाएगा, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा under root X A square plus B square minus C square. बोलो क्लियर है? तो यही एक्स मेरा क्या होगा इसके बराबर और इसी यही मेरा इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं ये भी आपको समझ आया होगा। मैं एक एक चीज आपको बता रहा हूं कि ताकि आप एग्जाम में आपको क्वेश्चन किसी तरीके से भी घुमा दिया जाए तो आप उस वक्त फंसो ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो। अब देखो ये जो क्वेश्चन है ये अभी ये ये जो क्वेश्चन है ये फॉर्मेट आपका, ये क्वेश्चन आपके ट्रिग्नोमेट्री के फर्स्ट फेज में पूछे गए थे और केवल दो से तीन दिन में, मतलब एक से दो दिन या तीन दिन पूछा गया होगा। उसके बाद ये क्वेश्चन सेकंड फेज में आपका इस तरीके का ट्रिग्नोमेट्रिक क्वेश्चन देखने को ही नहीं मिला पेपर में। तो अब मैं बोलूंगा कि अगर सेकंड फेज में अगर ये किन्हीं के शिफ्ट में नहीं भी आया तो थर्ड फेज, फोर्थ फेज या फिफ्थ फेज में जरूर से ये क्वेश्चन बनेगा, मतलब बनेगा, क्योंकि ये भी आपका एक फॉर्मेट पर बेस्ड क्वेश्चन है। इसका इस ये क्वेश्चन को मैं इसलिए रख दिया ताकि ये क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर बनेंगे, कभी भी किसी के भी शिफ्ट में बन सकते हैं। तो इसका एक फॉर्मूला बनता है, मैं आपको बता देना चाह रहा हूं ताकि आप लोग ये चीज को नोट कर लो। देखो इसका एक फॉर्मेट क्या होता है, मैं आपको क्लीन तरीके से बता देता हूं। Sine theta into sine sixty minus theta into sine sixty plus theta, ये इक्वल टू किसके बराबर होता है, one by four sine three theta के बराबर होता है। ये आप ये आपका एक फॉर्मूला होता है या फिर एक डेरिवेशन होता है।
अब जितना भी क्वेश्चन अगर इस फॉर्मेट में अगर आपको दिख जाए, ठीक है, जितना भी आपका फॉर्म, आपका जितना भी क्वेश्चन अगर इस फॉर्मेट में दिख जाए तो बस आप डायरेक्ट इस फॉर्मूला का यूज करके क्वेश्चन को जल्दी से बना सकते हो। अब यही चीज आपका कॉस में भी होता है, same to same, cos theta into cos sixty minus theta और cos sixty plus theta equal to क्या हो जाएगा, one by four cos three theta के one by four cos three theta के बराबर हो जाएगा। अब आप इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या था, बीस चालीस अस्सी, बीस चालीस अस्सी। अगर आप इस फॉर्मेट में अगर मिलाना चाहो तो थीटा का जगह पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। थीटा का जगह पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। अगर मैं थीटा का जगह में बीस होगा तो साठ माइनस बीस क्या हो जाएगा, चालीस के बराबर हो जाएगा। और साठ प्लस बीस क्या हो जाएगा, अस्सी के बराबर हो जाएगा। यानी ये इसको होल्ड कर रहा है, यानी ये आप इसमें फॉर्मूला अब लगा सकते हो आसानी से। जो फॉर्मूला लगाओगे तो यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, one by four sine three theta. Three theta, theta किसके बराबर है, ध्यान से देखो बीस के बराबर है, यानी बीस गुना तीन साठ, यानी साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी इसका इसका आंसर हो जाएगा रूट थ्री बाई एट। बोलो क्लियर है? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन आपसे पेपर में अभी आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। तो बस डायरेक्ट से फॉर्मूला याद कर लीजिए, अगर इस तरीके से फॉर्मेट में बेस्ड क्वेश्चन रहा तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दीजिएगा। साइन का फॉर्मूला क्या होता है, one by four sine three theta. Theta आपका कुछ भी हो सकता है, ठीक है, मगर फॉर्मेट यही रहना चाहिए। अगर कॉस के टर्म में दे तो ये क्या हो जाएगा, one by four cos three theta. Clear? अगर यही फॉर्मेट में अगर आपका टेन के टर्म में दिया जाए तो बस फॉर्मूला में आपका चेंजेस क्या हो जाता है, ये वन बाई फोर आपका नहीं होता उस वक्त, उस वक्त आपका केवल और केवल क्या हो जाएगा, टेन थ्री थीटा। क्लियर? उम्मीद करता हूं चीजें आप लोग बहुत बेहतर तरीके से समझ रहे होंगे। अब देखो एक चीज मैं और बताता हूँ, क्वेश्चन को इस तरीके से भी घुमाया जाता है आपको, ये sine twenty degree into sine forty degree into sine sixty degree into sine eighty degree, तो ऐसे भी क्वेश्चन आपको दे सकता है। वो आपको घुमाने की कोशिश करेगा मगर आपको घूमना नहीं है। अब आप समझ सकते हो अगर ये सब मल्टीप्लाई में है तो इतना का तो वैल्यू आप पहले से जानते हो ना, इतना का वैल्यू तो आप जानते हो, तो इसको साइड में करके ऐसे आपको फिर क्वेश्चन को देखना पड़ता कि साइन फोर्टी और ये साइन एट्टी और इंटू साइन सिक्सटी डिग्री, क्योंकि साइन सिक्सटी को हटा दो क्योंकि इतना का वैल्यू हम लोग डायरेक्ट से जानते हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो ये फिर से क्या बन जाएगा, वही पैटर्न पर क्वेश्चन बन जाएगा। तो ऐसे करके आपको डील करना होता है कि कहाँ मेरा पैटर्न बन रहा है, जहाँ पैटर्न बने वहां पर लगा के उसका आंसर निकाल दो। क्लियर? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग समझ गए होंगे कि, कि, किस किस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो।
अच्छा ये क्वेश्चन आप लोग देखो, ये भी क्वेश्चन आपका सत्रह तारीख को शायद पूछा गया था। यहाँ पर आपको इसी तरीके से क्वेश्चन मुझे जो मिला, ये क्वेश्चन इसी तरीके से आपका पूछा गया था। अब इसका ऑप्शन कैसा था नहीं था पता नहीं, बट ऑप्शन मतलब ये क्वेश्चन इसी तरीके से आपका पेपर में दिया गया था। अगर मैं इस क्वेश्चन को आप, अगर आप लोग भी देख रहे होंगे तो ये आपको पता चल रहा होगा, ये आपका स्क्वायर बन रहा है, परफेक्ट स्क्वायर, क्योंकि देखो ये चार का स्क्वायर और ये पाँच का स्क्वायर है, तो पाँच चौके बीस और बीस गुना दो चालीस, समझ आया? यानी ये क्या हो गया कि फोर सेक एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर ही ये आपका है, आपको दे रखा है। यानी अगर आप इसको फर्दर सॉल्व करने जाओगे तो क्या आ जाएगा, four sec x minus five equal to zero, यानी सेक एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा। तो पता नहीं अब ऑप्शन किस तरीके से दिया गया था, कॉस में सेक में क्या था नहीं था पता नहीं, बट ये क्वेश्चन इस तरीके से आपका बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते फिलहाल। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। अब देखो ये क्वेश्चन तो शायद रिपीट हो गया है तो मैंने अभी करा दिया आपको। ये वाला देखो, साइन थीटा मतलब sine x minus cos x equal to zero है, आपको इतना का वैल्यू बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये साइन एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस एक्स के बराबर हो जाएगा। और मैंने आपको बताया कि साइन एक्स अगर अगर आपका साइन का एंगल और कॉस का एंगल अगर बराबर है तो इसका मतलब क्या होगा, इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो किसके बराबर होगा, नब्बे डिग्री के बराबर होगा। यानी आप कह सकते हो टू एक्स नब्बे डिग्री के बराबर, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ से तो आपको पता चल गया कि एक्स का जो मतलब एंगल है वो पैंतालीस डिग्री है, तो बस आप इसे पुट कर सकते हो पैंतालीस। तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री क्या होता है, साइन फोर्टी फाइव डिग्री आपका वन बाई रूट टू, तो वन बाई रूट टू का क्यूब कर दो और यहाँ पर भी वन बाई रूट टू का क्यूब कर दो, बन गया। क्लियर। चले नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर आपको क्या दे रखा था, one by ten x equal to root three के बराबर है, आपको इतना का वैल्यू पूछा गया था, देख सकते हो। अब देखो वन बाई टेन एक्स है, वन बाई टेन एक्स की अगर बात करेंगे तो वन बाई टेन एक्स क्या होता है, कॉट एक्स के बराबर होता है। कॉट एक्स का वैल्यू रूट थ्री है, तो यहाँ से आप समझ सकते हो कॉट का वैल्यू रूट थ्री कितने डिग्री पर होता है, तो आप बोलोगे थर्टी डिग्री पर होता है। यानी आपका जो एक्स है यानी जो एंगल है वो क्या है, थर्टी डिग्री के बराबर है। बस थर्टी डिग्री पुट कर लो, तो साइन थर्टी कितना होता है, वन बाई टू, और कॉसेक थर्टी मतलब टू, यानी दो और आधा कितना हो जाएगा, पाँच बटा दो, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो इस इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। अब देखो क्वेश्चन ये ऐसा मत बोलना कि हिंदी में क्यों नहीं है यार, कुछ तो ट्रिग्नोमेट्री में तो आपको हिंदी इंग्लिश तो समझ आता ही होगा। यहाँ पर देखो टेन ए आपको दे रखा है, आपसे इतना का वैल्यू पूछ रहा है, इतना का वैल्यू पूछ रहा। ट्राई करो इसको भी, समझ आएगा।
अच्छा ये क्वेश्चन में थोड़ा कमी लग रहा है मुझे, ये क्वेश्चन में आपसे ना, ये क्वेश्चन में आपसे ना क्या बोलते हैं, ये आपका ट्रायंगल बन रहा है, ये क्वेश्चन में आपसे ट्रायंगल बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखो टेन ए आपका रूट थ्री दे रखा है और व्हाट इज द वैल्यू आपसे इस इतना का वैल्यू पूछा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा ये क्वेश्चन कुछ इस तरीका से था आपका कि इस तरीके से आपका ट्रायंगल बन रहा था जिसमें से आपका एक एंगल, ठीक है, जैसे कि मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, समझिएगा राइट एंगल ट्रायंगल है यानी नब्बे डिग्री ये हो जाएगा। अब ये एंगल एक दे रखा है, टेन ए कितना दे रखा है, रूट थ्री दे रखा है, तो टेन का वैल्यू रूट थ्री कितने डिग्री पर होता है, तो आप बोलोगे सिक्सटी डिग्री पर होता है, यानी ये सिक्सटी डिग्री तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। समझ गए यहाँ तक सबको क्लियर है। अब इस वाले अगर आप क्वेश्चन में अगर आते हो, ये यहाँ पर आपको ये वाला वैल्यू फाइंड करने बोला था, ध्यान से देखो क्या है, sine A cos C, cos A sine C, ये क्या हो गया, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला बना है कि नहीं बना है, साइन ए प्लस बी का, ध्यान से देखो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, साइन ए प्लस सी। अब तो आपको समझ आ रहा होगा, यानी साइन ए प्लस सी, तो एक एंगल कितना था, साठ डिग्री था, और सी एंगल कितना था, तीस डिग्री था, यानी साइन नाइन्टी का वैल्यू आपको पेपर में बताना था, यानी आंसर हो जाएगा वन। क्लियर, उम्मीद करता हूँ ये भी आपको समझ आया होगा। चलिए थोड़ा सा मिसिंग था, ट्रायंगल आपका बना होता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो। अब ये क्वेश्चन में देखो क्या बोला गया था, टेन ए का आपको दे रखा था और आपसे tan A minus sec A का वैल्यू पूछा था, यानी टेन ए आपको दे रखा था कितना, x minus one by four x, और आपसे इतना का वैल्यू पूछा था। अब देखो इसको आप कैसे बनाओगे, बेसिक से, तो बेसिक से भी बना सकते हो, बट यकीन मानिए अब तो मेरे पास ऑप्शन भी नहीं है और बेसिक से बनाएंगे तो कहाँ रुकेंगे मुझे नहीं पता है। तो अब मैं बता रहा हूँ कि इस तरीके के क्वेश्चन में आप यहाँ पर पुटिंग का हेल्प ले सकते हो, ठीक है, पुटिंग करके देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या है, मेरा एक्स है, तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, एक्स का वैल्यू कोई पुट कर लो जिससे मेरा इक्वेशन चीज समझ में आपको आ भी जाए। तो एक्स का वैल्यू आप कोई भी कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं एक दो जो भी मानना मान लो, एक्स का वैल्यू अगर मैं वन रख देता हूँ तो इसमें क्या आ जाएगा, वन मतलब एक्स मतलब one, one minus one by four, solve करोगे तो क्या हो जाएगा, तीन बटा चार, तीन बटा चार आ जाएगा। अब आप जानते हो टेन थीटा क्या होता है मेरा, पी बाई बी के बराबर होता है। अब आपको समझ आ गया होगा हाइपोटेनस क्या होगा, पाँच के बराबर होगा। यानी एक राइट एंगल ट्रायंगल में आपको पता चल गया कि हाइपोटेनस तो मेरा पाँच है, परपेंडिकुलर यानी लंब मेरा तीन है और बेस मेरा चार है। तो अब मुझे बताओ टेन ए माइनस सेक ए आप नहीं निकाल लोगे, टेन ए मेरा क्या होता है, पी बाई बी होता है, और सेक आपका बी बाई मतलब एच बाई बी होता है, एच बाई बी होता है। यानी अगर इसको सॉल्व करेंगे तो पी मेरा कितना है, पी मेरा तीन है, और आपका बी कितना है, चार है। उसी तरीके से यहाँ पर मेरा क्या हो जाएगा, पाँच है और ये चार है। इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, माइनस वन बाई टू आएगा। अब ध्यान दीजिएगा, ये मेरा आंसर नहीं हुआ, ये मेरा आंसर नहीं हुआ, ये तो हम लोगों ने केवल x को वन पुट करके ये हम लोगों ने इतना कंक्लूजन ड्रॉ किया कि मेरा इसका माइनस वन बाई टू आएगा। अब ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन आपका क्या होगा, x के टर्म में ही होगा। अब ऑप्शन में भी क्या करेंगे, x का जगह पे हम लोग क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे। देख लेना जो भी ऑप्शन में अगर आपका माइनस वन बाई टू आ जाए यानी वही उसका आंसर हो जाएगा। तो ये बेस्ट तरीका होगा जिसको आप जल्दी से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं फिलहाल। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो जल्दी से। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से पूछा गया था, साइन ए का मतलब साइन ए दे रखा था, कॉस बी भी दे रखा था और आपसे टेन ए प्लस बी का वैल्यू पूछा था। तो कैसे बनाओगे, आपको पता है साइन ए अगर एक बटा दो है तो मतलब एंगल ए का वैल्यू पता चल गया थर्टी के बराबर होगा। कॉस बी अगर वन बाई टू है तो इसका मतलब पता चल गया बी आपका क्या होगा, नाइन्टी डिग्री के बराबर होगा। सॉरी नाइन्टी क्यों होगा, सिक्सटी डिग्री के बराबर होगा। बोलो क्लियर है सभी लोगों को? यानी ए का भी वैल्यू पता चल गया, बी एंगल का भी वैल्यू पता चल गया। आपसे क्या पूछा था, टेन ए प्लस बी पूछा था। अब ऐसा मत कर देना कि थर्टी और सिक्सटी जोड़कर नाइन्टी वैल्यू बना देना, क्योंकि टेन नाइन्टी क्या होता है, अनडिफाइन होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आपको टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला में ब्रेक करना पड़ेगा, यानी टेन ए और टेन बी और उसी तरीके से one minus tan A into tan B. अब बस आप पुट करके बना दोगे। बोलो क्लियर है? टेन ए का जगह पे थर्टी पुट करना, यहाँ पर सिक्सटी पुट करना और इस तरीके से आप बना लेना। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फिलहाल। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर क्या बोला गया था कि कोई त्रिभुज है ABC, right angle at B में, ठीक है, ए बी चौबीस, बी सी सात और आपसे पूछा था साइन ए और कॉस ए क्या होगा। तो क्वेश्चन जैसा बोला पहले वैसे कर लेते हैं। बी बी पर 90 डिग्री बन रहा है, यानी ये बी हो गया और ये ए हो गया और ये सी हो गया। अब देखो क्या बोला था, ए बी चौबीस है, ठीक है, ए बी चौबीस है यानी ये आपका चौबीस हो गया, बी सी सात है, ठीक है, बी सी यानी ये आपका सात है। तो इसका मतलब आप जान गए कि अगर ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल है तो ये चौबीस और ये सात है, तो ये ट्रिपलेट बनाएगा किसके साथ, पच्चीस के साथ ट्रिपलेट बनाएगा। यहाँ तक तो सबको क्लियर होगा। आपसे क्या पूछा था, साइन ए और कॉस ए का वैल्यू बताना था। तो अब मुझे बताओ साइन ए होता क्या है, पी बाई एच होता है। तो पी बाई एच मतलब क्या हो जाएगा, पी मेरा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, ध्यान से देखो, पी मेरा यहाँ पर कौन होगा, सात, यानी सात बटा पच्चीस हो जाएगा। उसी तरीके से कॉस ए क्या होता है, कॉस ए मेरा बी बाई एच, तो बी मेरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, चौबीस और चौबीस बटा पच्चीस, ये इसका दोनों इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से आपको इसको लेके बनाना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो जल्दी से।
यहाँ पर आपको फिर से x का मान बताना था, यानी यही एंगल का वैल्यू बताना था। ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे एंगल या फिर थीटा का ही वैल्यू पूछा जाता है। और आपने सुना भी होगा कि 21 तारीख के शिफ्ट में 6 से 7 क्वेश्चन आपके एक ही शिफ्ट में पूछ लिए गए थे ट्रिग्नोमेट्री से। तो ऐसे भी बन सकते, किसके शिफ्ट में क्या पूछेगा नहीं पता, जो बात दे रहा हूँ आप लोगों को कहीं ना कहीं उसी के अंदर में ही सारे क्वेश्चन आपके लाई करेंगे, ठीक है। चलो इसको देखो, x का वैल्यू बताना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर क्या है, टेन टू फोर्टी डिग्री दे रखा है। अब आप मुझे बताओ, ये तो ना इंसाफी है, टेन टू फोर्टी दे रखा है, टेन दे रखा है या साइन दे रखा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, टेन टू फोर्टी का वैल्यू निकाल लेंगे, क्योंकि हम लोगों को पता है टेन टू फोर्टी का वैल्यू क्या होगा। तो टेन टू फोर्टी का वैल्यू क्या हो जाएगा, पहले तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ वन एटी प्लस सिक्सटी। अब आपको पता है ये कौन सा क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में आपका गिर रहा है। तो थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, टेन का वैल्यू पॉजिटिव में रहता है, यानी और वो आपका वन एटी पे वैल्यू चेंज भी नहीं होता है, यानी टेन सिक्सटी। तो टेन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री के बराबर होता है। तो बस इसको आप रूट थ्री से आप इसको कर सकते हो। अब मेरी बात को समझना, ये रूट थ्री वैल्यू आया ना, इतना का वैल्यू क्या है, रूट थ्री आया। अभी देखो गेम खत्म नहीं हुआ है, यानी इतना का वैल्यू रूट थ्री आया, तो ये मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है, थ्री एक्स माइनस टू, और ये आपका रूट थ्री आया। अब मुझे बताओ रूट थ्री है, ये टू को मैं नीचे भी तो ला सकता हूँ ना, आसानी से ले आऊँगा। अब आप मुझे बताओ साइन का value root three two by कब होता है, कितने डिग्री पर होता है, साइन का value root three by two कितने डिग्री पर होता है, तो आप बोलोगे सिक्सटी डिग्री पर होता है, यानी ये सिक्सटी डिग्री हो गया, यानी ये साइन सिक्सटी हो गया। अब आप देख सकते हो दोनों जगह साइन बराबर है, तो मतलब क्या हो जाएगा, दोनों को इक्वल कर लो, यानी three x minus three equal to sixty. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री एक्स इक्वल टू तिरसठ, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन डिग्री। क्लियर? तो इतना कुछ आपको घुमा के पेपर में आपसे पूछ लिया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, इसको सॉल्व करो जल्दी जल्दी। अब यहाँ पर क्या बोला आपसे, टेन थर्टी एक्स का मान पूछ रहा और ये चीज़ आपको दे रखा है। तो यहाँ पर फिर से देखो, आपको देखो यहाँ पर फिर से टेन टेन का एंगल दूसरे टेन के एंगल से मल्टीप्लाई हो रहा और रिजल्ट में आपको वन मिल रहा है। तो इसका मतलब समझ आ रहा है कि इन दोनों एंगल का सम क्या होगा, नब्बे डिग्री के बराबर होगा। ये चीज़ को आप ऐसे भी समझ सकते हो, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि टेन थ्री एक्स है, ये इस टेन सिक्स एक्स को नीचे ले आओ, यानी ये क्या हो जाएगा, टेन सिक्स एक्स हो जाएगा, जो कि कॉट सिक्स एक्स के बराबर हो जाएगा। तो ये चीज़ तो मैंने बताया ना कि टेन का एंगल कॉट के एंगल के अगर बराबर होता है तो इसका मतलब इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो क्या होगा, मस्ट भी 90 डिग्री के बराबर होगा।
तो यहाँ से आपका नाइन एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री के बराबर, तो एक्स का वैल्यू टेन डिग्री। तो यहाँ पर पुट करोगे तो आपसे यानी क्वेश्चन में पूछा था टेन तीन सौ डिग्री का वैल्यू बताओ। अब टेन तीन सौ डिग्री का वैल्यू चाहिए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, टेन तीन सौ साठ माइनस साठ कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है ये फोर्थ क्वाड्रेंट में आ रहा है, तो यहाँ पर वैल्यू क्या होगा, टेन का नेगेटिव होगा, यानी माइनस टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा इसका correct answer minus root three. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, यहाँ पर देखो ये भी क्वेश्चन आपका ऑलरेडी ग्रुप डी एग्जाम में रिपीटेड हो चुके हैं, ठीक है। ग्रुप डी एग्जाम में तो भर भर किस तरीके से क्वेश्चन आपका पूछा गया था, टेन और सेक पर और कॉट और कॉसेक पर। तो यहाँ पर भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको ये चीज़ दे रखा था, आपसे इतना का वैल्यू पूछा था, यानी मैं कह सकता हूँ nine y square minus nine by y square का वैल्यू पूछा है। अब देखो ये वैल्यू अगर पूछा है ना तो कोई गलत नहीं पूछा है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो ये दोनों को अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो वही चीज़ तो निकल के आ जाएगा ना। अगर मैं इसको स्क्वायर करूंगा तो ये क्या आ जाएगा, cos cosec square x equal to nine square, ठीक है, नाइन स्क्वायर नहीं मतलब नाइन वाई स्क्वायर हो जाएगा। उसी तरीके से जब आप इसको स्क्वायर करोगे तो ये भी क्या हो जाएगा, cot square x equal to nine by y square हो जाएगा। तो ये दोनों का वैल्यू आपके पास है तो बस पुट कर दो। तो यहाँ पर पुट करने से मेरा क्या आ जाएगा, cosec square x minus cot square x. तो इतना का वैल्यू क्या होता है, वन के बराबर होता है या नहीं होता है, होता है, यानी इसका आंसर सिंपली हो जाएगा वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, यहाँ पर आपको cos cos x plus sec x दे रखा और आपको इतना का वैल्यू पूछ रहा। तो यहाँ पर भी आप समझ सकते हो, अगर ये cos x plus sec x को कैसे लिख सकते हो, सेक एक्स को कैसे लिख सकते हो, वन बाई कॉस एक्स लिख सकते हो, इक्वल टू टू के बराबर है। अब आपके दिमाग में कुछ समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा? अगर cos x plus one by cos x equal to two के बराबर है तो आपसे इतना का वैल्यू पूछ रहा है, तो आपको समझ आ रहा है कहीं ना कहीं ये वैल्यू वन होगा और ये भी वैल्यू वन होगा, तभी जाके वन और वन टू होगा। तो इससे तो डायरेक्ट पता चल जा रहा है कि x का वैल्यू 90 डिग्री होगा तभी जाके ये पॉसिबल है। सॉरी, x का वैल्यू 90 की होगा, x का वैल्यू जीरो होगा, क्योंकि cos zero आपका वन के बराबर होता है। समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? यानी यहाँ से आपको देख के ही पता चल जा रहा है कि x का वैल्यू क्या होगा, जीरो के बराबर होगा, क्योंकि cos जीरो वन और cos जीरो वन यानी one by one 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 क्या हो जाएगा, टू हो जा रहा है, यानी ये आपका इक्वेशन होल्ड हो जा रहा है। जब आपको पता चल गया कि ये होल्ड हो जा रहा है और आपका थीटा का वैल्यू क्या है, जीरो के बराबर है, तो पुट कर दो जीरो। तो cos जीरो क्या होता है, वन, वन का पावर कुछ भी कर लो वन ही होगा, प्लस यहाँ पर क्या था जीरो, साइन जीरो जीरो, यानी इसका आंसर सिंपली हो जाएगा वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आप इसको देखो, यहाँ पर देखो क्या पूछा गया था, cot x plus cosec x minus one और ये वाला cot x minus cosec x plus one. यहाँ पर आपको केवल फाइंड करना था। और फिर से यही चीज़ मैं बोलूँगा कि अभी मेरे पास ऑप्शन नहीं है, मुझे नहीं पता कि कौन सा इसका आंसर होगा, बट यहाँ पर मैं बता सकता हूँ कि इस वाले क्वेश्चन सब में, इस तरीके के क्वेश्चन में आप वैल्यू पुटिंग आसानी से कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो कॉट है, कॉसेक है, तो क्या पुट करेंगे, 45 डिग्री। तो आप इसमें 45 डिग्री थीटा का वैल्यू पुट करके इसको बना सकते हो, ठीक है। मैंने बताया है कि कौन से क्वेश्चन में किस तरीके से पुटिंग करते हैं, वो मैंने आपको एग्जाम स्टार्ट होने का ठीक दो तीन दिन पहले जो ट्रिग्नोमेट्री का वीडियो देता, दिया था जो मैंने, उसमें मैंने बताया था आपको, ठीक है। टेन के टेन और कॉट में अगर ज़्यादातर क्वेश्चन रहा तो हम लोग पैंतालीस डिग्री से बनाते हैं, और साइन और कॉस में रहा तो जीरो नहीं तो नाइन्टी पे बनाते हैं, डील करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो। अब एक क्वेश्चन आपसे इस तरीके से पूछा गया था पेपर में, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे। कुछ नहीं करना, आप चीज़ों को देख सकते हो, सब कुछ आपको मैं बता चुका हूँ। ये बाई है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये कॉस 59 डिग्री और ये बाई में है साइन 31 डिग्री। बात बाकी आप जो देख रहे हो वो सही देख रहे हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं फिलहाल। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से पूछा गया था, one minus tan square x और by one plus tan square x. तो इसको भी आप सॉल्व करोगे, देखोगे जो भी ऑप्शन होगा इसके रिगार्डिंग वही मेरा इसका आंसर हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको हालांकि सॉल्व भी कर देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, one one minus sine square x by cos square x, उसी तरीके से one plus sine square x by cos square x हो जाएगा। सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा ऊपर में, cos square cos square x minus sine square x, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos square x plus sine square x हो जाएगा। बोलो क्लियर है, क्योंकि कॉस कॉस तो कट जाना है। अब देखिएगा यहाँ पर समझिए, यहाँ पर क्या हो गया, नीचे क्या हो गया, cos square x plus sine square x, यानी ये क्या हो गया, इतना का वैल्यू क्या होता है, वन के बराबर होता है, इतना का वैल्यू क्या होता है, वन के बराबर होता है, और इतना का वैल्यू क्या हो, ये किसका फॉर्मूला हो गया, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बन गया। तो अब इसका ऑप्शन कैसा रहा होगा मुझे नहीं पता, क्योंकि कॉस टू एक्स क्या होता है, इसके दो तीन फॉर्मूलाज होते हैं, तो जो भी फॉर्मूला होगा वही मेरा इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फिलहाल हम लोग जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको देखो, यहाँ पर आपको sec x minus tan x दे रखा है, आपसे पूछा sec x plus tan x, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सीधा सीधा थ्री हो जाएगा। हमको पता है कि क्या होता है, हमको पता है कि sec square x minus tan square x, इतना का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो आप इसको कंजुगेट करोगे तो क्या हो जाएगा, बस अल्टी पल्टी हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तो वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री का थ्री हो जाएगा, क्योंकि सेक एक्स आपका जो sec x plus tan x का value sec x minus tan x का क्या होता है, इन्वर्स होता है, ये चीज भी मैं बता चुका हूँ, बात समझ रहे हो। तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री।
अब इसी तरीके के क्वेश्चन में आपसे कभी कभी यहाँ पर भी वैल्यू ना देके, ये वाला चीज़ का वैल्यू ना देके आपसे डायरेक्ट टेन एक्स का वैल्यू भी पूछ सकता था। तो जैसे भी हो ये चीज़ को हम लोग इसी तरीके से बनाते हैं, sec x plus tan x लेके, और फिर वैल्यू आपका क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो इन दोनों इक्वेशन का हेल्प लेके हम लोग क्या करते थे, टेन का वैल्यू सेक का वैल्यू निकालते थे, याद आ रहा है आपको? तो ऐसे भी क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, और मेरे ख्याल से लास्ट क्वेश्चन होगा, जी हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि इसका भी आंसर आपका क्या हो जाएगा, देख के बता सकते हो ना। ये पाँच हो गया, ये पचासी हो गया, दोनों बल मिल के बन गया नब्बे, तो नब्बे मिल के अगर बन गया तो इसका मतलब क्या होगा, आप किसी को भी चेंज कर सकते हो किसी के टर्म में भी, तो ये दोनों कट जाना है। उसी तरीके से पैंसठ और पच्चीस क्या हो गया नब्बे, यानी ये भी ये भी कट जाएगा, यानी टेन पैंतालीस का वैल्यू सीधा सीधा वन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा, और चैनल पहली दफा है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं फ्रेंड अब किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।